आज की रेसिपी है मेथी के लच्चे पर आठे इसकी आसान रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूं तो देख लेते हैं इसमें लगने वाले इंग्रेडियंट्स यहां मैंने लिया है गेहू का आटा आप चाहे तो यहां पर मैदा भी उज़ कर सकते हैं और यहां लिया है और यहां लेंगे हम अजवाइन यानि की करम सीड वन टेप टी स्पून यहां लिया है जीरा क्यूमिन सीड वन टी स्पून और यहां स्वाद की अनुसार नमक आप चाहे तो इसमें लाल मिर्च पाउडर भी मिला सकते हैं और अब हम इसे अच्छे से गूथने के तयारी कर अजवाइन जीरा स्वाद के अनुसार नमक और मेथी के कटे हुए सूखे पत्ते इसमें पानी नहीं हो तो ही अच्छा है इसे अच्छे से दो कर पहले एक जाली में डाल दे ताकि सारा पानी सूख जाए अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें इस आटे को गूत कर तयार कर लेना है आटे को बहुत ज्यादा नरम न गूत है और नहीं बहुत ज्यादा सक्त इसे मेडियम गूत कर तयार कर ले और इसे उपर से घी या तेल लगा कर पंद्रा मिनट के लिए ढख कर हम इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे पंद्रा मिनट बाद चेक कर लेते हैं हमारा आटा बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और अब हम इसकी लोईया बना लेंगे यहां मैं लोईया थोड़ा बड़े आकार में बना रही हूं क्योंकि हमें लच्छे पराठे बनाने हैं और इसके लिए उसमें काफी सारी फोल्डिंग के जरूरत पड़ती है इसलिए मैं लोई बड़ी ले रही हूं तो चलिए शुरू करते हैं इसे बेलना पहले सुखे आटे को लेकर अच्छे से एक सिम्पल सी गोल बड़ी सी रोटी बना लेंगे अब इसे अच्छे से फैला लिया उसमें डालेंगे एक चमच घी या तेल अच्छे से ब्रश कर लेंगे थोड़ा यहां पर जादा तेल यूज करना है और साथ ही डालेंगे उपर से सूखा आटा, सूखा आटा डाल कर हमें इस तरह प्लीट्स बनाते हुए चपाती को फोल्ड करते जाना है, ये देखिए मैंने जूम करके आपको दिखाया है, तो ये जैसे छोटे बच्चे फैन बनाते हैं उस तरह, और फिर लास्ट वाला जो अब हाथ से थोड़ी देर तक फैलाना है, जब तक एक मीडियम साइज में ये होना जाए, उसके बाद बेलने से हलके हाथों से आटा लगाते हुए, आप चाहे तो आटा लगाए या सूखे ही इसे बेल ले, बहुत जादा दबाते हुए ना बेले, ये तो ये देखिए, एक मैंने मीडियम आकार का ही पराठा जो है तैयार कर लिया, इसी तरह हम दूसरा पराठा भी बेल कर तैयार कर लेंगे, इसी तरह बाकी बचे हुए सभी लोईयों को मैं बेल कर पहले तैयार कर लूगे, और उसमें देखिए, सूखा आठा लगा देने से क्या होता है, उसकी जो परत है, वो अलग से दिखने लगती है, और वो खुल जाता है सेकते समय, हाथों से फैला लेंगे, और सूखा आठा लगाते हुए इसे बेल लेंगे, तो चलिए चलते हैं अब तावे की तरफ, तब तक गरम हो जाए, तब तक मैं बाकी पराठों को भी बेल कर तयार कर लेती हूँ, तो इस तरह मैंने सभी पराठों को बेल कर तयाल कर लिया, और हमारे तावा भी गरम रेडी है, तो पहले पराठी को उसमें डालेंगे, और थोड़ा सा मैंने उपर से घी ब्रश किया है, और मैंने टर्न कर लिया, अगर आप तवे पर तेल डा या घी डालकर डारेक पराठा डालते हैं, तो वो बहुत जादा तेल या घी एब्जॉब कर लेता है, इसलिए पहले थोड़ा सा सेक ले, उसके बाद ही घी या तेल लगाए, तो तेल और ये घी कम खाना ही अच्छा है, इसलिए थोड़ा सा हेल्दी साइट भी देखना पड़ता है, तो ये देखिए किस तरह से परत भी खुल रही है, बहुत सुंदर लग रहा है, तो ये हमारा लच्छा पराठा बिलकुल सक्सेस्फुल है, और बहुत ही अच्छा सॉफ्ट बनके तैयार हो जाएगा, तो इस तरह इसे अच्छे से सेख लेंगे, क्योंकि मैंने यहाँ पर घी या ओयल जो भी है, वो कम अपलाई किया है, आप अपने स्वाद के अनुसार अपलाई कर सकते हैं, मैं यहाँ ब्रश से यूज कर रही हूँ घी, और इसे इस त पराठे खुलेंगी, मतलब यह जो पराठे है, यह इतना ही सॉफ्ट बनके तैयार हो जाएगा, तो यह बनके तैयार हो गया हमारा मेथी के लच्छे पराठे, आप चाहे तो इसकी जगह पालक भी यूज कर सकते हैं, वो भी खाने में बहुत स्वादिस्ट बनता है, और अ हमारे मज़िदार और स्वादिष्ट मेथी के लच्छे पराठे तैयार हो गया, तो अब हम इसे सर्व करते हैं, मैंने सारे पराठे इसी तरह सेक लिये थे, यह जो प्रोसेस है, यह मैंने सीखा है, यूट्यूब में ही किसी शेफ ने बनाया था, मुझे बहुत अच्छा लगा था, तो इसका जो एक प्लस पॉइंट यह है कि इसके जो लेयर से ऐसे करने से खुल जाते हैं, यह देखिए, लेयर कितने अच्छे से अलग अलग दिख रहे हैं, तो इसलिए मैंने भी ऐसे ही किया, और वाकई यह बहुत अच्छा लग रहा है, तो यह तैयार हो गय इसी इंट्रिस्टिंग और मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए, इच हिल्दी, स्टे हिल्दी, टेक केर, बाबाई